हेलो एवरीवन, तो आज के इस video में मैं आपसे डिस्कस करूंगा कि JSSC CGL का जो एग्ज़ाम का पूरा प्रोसेस है उसमें कितना समय लगेगा, क्या चीज़ कब हो सकता है, आपका जो एग्ज़ाम है उसका रिजल्ट लगभग कब आएगा, उसका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कब होगा और फाइनल ज्वाइनिंग आपको अपने हाथ में कब मिल सकती है, इसका पूरा डिस्कशन हम लोग इस video में करने वाले हैं। तो video को पूरा एंड तक देखिएगा। और यदि आप लोग JSSC CGL 2023 का पेपर थ्री का टेस्ट सीरीज लेना चाहते हैं यानी प्रैक्टिस टेस्ट, तो आप ऑनलाइन मोड में हमारे ऐप में जाके ले सकते हैं, मोबाइल ऐप में। केवल आपको अभी नाइन्टी नाइन रुपीज़ में देखने के लिए मिल जाएगा। टेस्ट अभी अपलोड हो रहे हैं इसलिए दाम थोड़ा कम रखा गया, बाद में प्राइस बढ़ जाएगा। तो अभी आप लोग ले लीजिए। नाइन्टी नाइन में लेने के लिए आपको कूपन कोड ऑफिसर लगाना पड़ेगा, O double F I C E R. तो इसमें आपको दस प्रैक्टिस टेस्ट मिलेंगे जो लेटेस्ट एग्जाम पैटर्न है उसके अनुसार, इंग्लिश और हिंदी दोनों मीडियम में, ठीक है। चलिए एग्जाम का बात बाद में होगा, पहले हम लोग यहाँ पे पूरा डेट देख लेते हैं। और अगर चैनल पे आप लोग नए हैं तो video को पॉज करके मेरे बारे में यहाँ से पढ़ लीजिएगा। सबसे पहले exam date के ऊपर बात कर लेते हैं। तो देखिए एग्जाम कैलेंडर में जो आपका एग्जाम का डेट है, एग्जाम का जो डेट है वो आपका चौदह और पंद्रह अक्टूबर रखा गया है, ठीक है। एग्जाम कैलेंडर देखिए दो बार रिलीज हुआ, दो बार उसमें अपडेशन हुआ, लेकिन इस डेट को नहीं बदला गया, तो बहुत हाई चांस है कि इसी डेट में आपका एग्जाम हो जाएगा, ठीक है। तो चौदह और पंद्रह अक्टूबर को आपका एग्जाम होगा। एग्जाम याद रखिएगा सिंगल लेवल है, कोई इसमें मेंस एडवांस वाला सीन नहीं है, सिंगल एक एग्जाम है, वो एग्जाम निकालिए डायरेक्ट, उसके बाद आपका रिजल्ट आएगा, ठीक है। एग्जाम कैलेंडर में ही आपको रिजल्ट का डेट दिया हुआ है। रिजल्ट का डेट है दिसंबर में, यानी कि आयोग जो है वो मान के चल रहा है कि लगभग दो महीने का समय लगेगा रिजल्ट बनाने में। तो यदि मान लीजिए चौदह पंद्रह अक्टूबर को ऐसे भगवान ना करे कि ऐसा हो, लेकिन यदि ऐसा होता भी है कि अगर exam date आगे बढ़ता है तो उसके दो महीने के अंदर अंदर आपका फिर भी रिजल्ट आ जाएगा। तो अभी के लिए हम लोग मान के चलते हैं कि कैलेंडर में जो बात लिखी हुई है दिसंबर दो हज़ार तेईस में आपका रिजल्ट आ जाने वाला है, ठीक है। अब उसके बाद प्रोसेस में आगे क्या होता है कि आगे होगा डॉक्यूमेंट का वेरिफिकेशन, ठीक है ना। तो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, इसमें कुछ नहीं होता। आपको यदि मान लीजिए आपका रिजल्ट में नाम आ गया तो ऐसा नहीं है कि डायरेक्ट आपको जॉब मिल जाएगा। उसके बाद क्या होगा कि उसका आपका डॉक्यूमेंट वगैरह चेक किया जाएगा कि आपको जो है उसके लिए आप एलिजिबल है भी कि नहीं, सारा आपके पास कास्ट सर्टिफिकेट वगैरह जो भी जिस तरह का सर्टिफिकेट है, टेंथ ट्वेल्थ ग्रेजुएशन सब है कि नहीं है। तो वो लगभग कितना टाइम बाद होगा, एक से तीन महीने के अंदर अंदर वो हो जाएगा, ठीक है। इतना कम समय मैं क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि इलेक्शन भी चल रहा है, हर चीज़ फास्ट ही होने वाला है। तो एक से महीने से लेकर के तीन महीने के अंदर अंदर आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए बुलाया जाएगा। ध्यान रखिएगा अभी आपका फाइनल सिलेक्शन नहीं होगा, पहले डॉक्यूमेंट चेक किया जाएगा। तो मोटा मोटी हम लोग मान सकते हैं कि जनवरी से लेकर के मार्च दो हज़ार चौबीस के बीच में आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करा लिया जाएगा और उसके बाद बनेगी फाइनल मेरिट, यानी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में थोड़े ज़्यादा लोग बुलाए जाते हैं, लेकिन उसके बाद मेरिट बनेगी फाइनल, यानी कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में जिन लोग को ओके करार कर दिया जाएगा केवल वही लोग रिजल्ट में आगे फाइनलाइज होंगे। कुछ लोग हो सकता है कि डॉक्यूमेंट वगैरह से छंट भी जाएंगे, ठीक है। तो फाइनल मेरिट बनेगा, उसमें आपको नाम पता रहेगा, आपका पोस्ट पता रहेगा, ये ये फला फला आपको मिला है, ठीक है।
तो जो फाइनल का जो आपका मेरिट है वो एक दो महीना और उसमें टाइम लग सकता है, लगभग एक महीना और आपका लगेगा। अब डिपेंड करता है, हो सकता है अगर आयोग काम को बहुत जल्दी करवाना चाहता है, बात को समझिएगा, यदि आयोग काम जल्दी करवाना चाहता है तो वो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और जल्दी करवा सकता है, ठीक है। हो सकता है कि मेरिट लेने के तुरंत बाद भी हो जाए, लेकिन मैं एक बात बता रहा हूँ कि फाइनल मेरिट यहाँ पे बनेगा, इसमें एक से दो महीना, यानी कि अभी आपका मार्च तक डीवी अगर हम लोग मान रहे थे तो लगभग हम कह सकते हैं कि अप्रैल तक आपका फाइनल मेरिट आ जाएगा, ठीक है। और फाइनल मेरिट जैसे आएगा उसके बाद ज्वाइनिंग के लिए आपको आपका डिपार्टमेंट बुलाएगा, ध्यान रखिएगा डिपार्टमेंट यहाँ पर अलग है, जैसे अलग अलग पोस्ट है। मान लीजिए एएसओ का जो पोस्ट है वो झारखंड सेक्रेटेरिएट सर्विस के अंदर आता है, तो झारखंड सचिवालय आपको यहाँ पे कॉल करेगा, तो यहाँ पे रोल जो है jssc का खत्म हो जाएगा, फिर झारखंड सचिवालय आपको बुलाएगा, उसको ट्रेनिंग करवाना होगा या जो भी उसका प्रोसेस होगा वो आपका जो डिपार्टमेंट है झारखंड सचिवालय उसका काम है। जैसे लेबर इन्फोर्समेंट ऑफिसर है, ठीक है, ये दूसरा डिपार्टमेंट, ये लेबर डिपार्टमेंट के अंदर आता है, तो ये आ, श्रम कल्याण विभाग ये आपको इसमें अपना काम करवाएगा, ठीक है। तो ये इसको वो काम करवाएगा। तो अब डिपार्टमेंट के ऊपर निर्भर करता है कि आपका डिपार्टमेंट कितना जल्दी हाथ चलाता है, ठीक है। पर क्योंकि इलेक्शन है और सबके ऊपर एक पॉजिटिव प्रेशर डाला ही जाएगा कि काम को जल्दी कराए, तो हम लोग मान के चल सकते हैं कि इसके बाद ज्वाइनिंग जो है आपका एक से लेकर के छह महीने तक में आ ही जाएगा। बहुत स्लो भी कोई डिपार्टमेंट होगा तो छह महीना, अदरवाइज हो सकता है एक महीना में ही आ जाए, ठीक है। तो यानी कि 2024 के बीच बीच में आप आराम से जो है एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि आपका ज्वाइनिंग शुरू होगा। हालांकि झारखंड है भाई, झारखंड में कुछ भी श्योर शॉट नहीं कहा जा सकता, बीच में हो सकता है कुछ चुनावी बवाल हो जाए, कुछ भी हो जाए, तो ये हम लोग एक टेंटेटिव मान के चल रहे हैं। तो आप एग्जैक्ट डेट मत देखिएगा, जो मैं गैप आपको बताया था उस गैप के हिसाब से आप देखिएगा कि लगभग कितना टाइम आपको लग सकता है, ठीक है ना। किसी भी चीज को हंड्रेड परसेंट मत मानिएगा, क्योंकि यहाँ सरकार को खुद नहीं पता होता कि अगला प्रोसेस क्या करवाना और कैसे करवाना है, बहुत ज्यादा अनसर्टेनिटी होता है, इसीलिए सोच समझ के चलिएगा। एक मैं जस्ट आपको रफ आइडिया दे रहा था, दूसरा एग्जाम भी आगे लाइन अप हो रहा है बहुत सारा, तो उसके हिसाब से मैं अंदाज लगा रहा हूँ कि शायद इलेक्शन से पहले पहले कोई ना कोई ज्वाइनिंग लेटर बांटने का काम तो मुख्यमंत्री महोदय करना चाहेंगे, अदरवाइज तो फिर इलेक्शन में भी प्रॉब्लम हो जाएगा। और स्टेप्स तो लिए जा रहे हैं सरकार द्वारा, अब उस स्टेप जो है वो धरातल पे कितना उतरता है वो हम लोगों को आगे देखना होगा। बहरहाल अगर आप लोग jssc की तैयारी कर रहे हैं, पेपर थ्री जो है आपका मिक्स वाला 150 क्वेश्चन वाले, उसकी तैयारी आपको अच्छे से करनी है तो आपको प्रैक्टिस टेस्ट की जरूरत पड़ेगी। ऑफलाइन जो आप लोग खरीद के प्रैक्टिस टेस्ट लगाते हैं उसमें आप टेस्ट तो कर लिए, लेकिन आपको अपना औकात नहीं पता चला, मतलब आपका रैंक कहाँ है, कि बाकी लोग से आप कितने पोजीशन में आगे हैं या पीछे हैं, वो जब आप ऑनलाइन लगाइएगा हमारे एप्लीकेशन पे तब आपको पता चल जाएगा। साथ में आपको वहाँ सॉल्यूशन वगैरह सब मिलेगा, इंग्लिश और हिंदी दोनों मीडियम में है, लेटेस्ट एग्जाम पैटर्न पे है। इसके बारे में यदि आप कुछ भी जानना चाहते हैं तो अभी स्क्रीन पे एक मोबाइल नंबर आ रहा होगा, उस पर आप व्हाट्सएप पे मैसेज कर सकते हैं, ठीक है। कॉलिंग का नंबर नहीं है, केवल आपको मैसेज करना है, मैसेज कीजिएगा, आपको इसके बारे में अधिक जानकारी वहां से प्राप्त हो जाएगी। अदरवाइज आप जो है हमारा Exam Cluster का मोबाइल ऐप में जाके इसको डायरेक्ट इसमें इनरोल कर सकते हैं, नहीं तो व्हाट्सएप में बात करना चाहे तो कर सकते हैं, ठीक है।
और बस वीडियो इतना ही था। आई होप आपको वीडियो से कुछ जानने के लिए मिला होगा। यदि जानने के लिए मिला तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, कमेंट में कुछ अच्छा कमेंट कर जाइए और अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मेरा नाम है ऋषिकेश। जय हिंद।